नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से इस बात की जानकारी देंगे कि बॉइफ्रेंड से शादी करने से लड़कियां क्यों कतराती है तो चलिए जानते हैं इसके बारे में दोस्तों आपको तो मालूम ही होगा कि आज की यंग जनरेशन अरेंज मैरिज पर मरोसा नहीं करती उन्हें तो अपने पसंद से शादी करनी होती है माना की लड़किया आतम निर्भर हो गई है और अपने पसंद के लड़के से शादी करना चाती है लेकिन फिर भी अपने आपको यहीं बताने जा रहे हैं कि आखिर क्यों लड़किया आपने बॉयzubरेंट से शादी नहीं करती नमबर एक माताफिता के ड्र से प्यार जब होता है इनसान सामने आने वाली कोई भी कमी नहीं देखता वो गरीब है या अमीर दिल को ये सब बाते समझ नहीं आती लड़कियों के दिमाग की बात करे तो पहले वो प्यार कर लेती है लेकिन धीरे धीरे उन्हें एहसास होने लगता है उन्हें जिन्दगी में कई तरह के समझोते करने पड़ेंगे इस चक्कर में वो अपने बोई फ्रेंट को छोड़ने की बात सोचने लगती है अगर आप किसी ऐसे लड़के से प्यार करती है जो आपके स्टेटस या कास्ट का ना हो तो माबाप की पसंद और मरजी की चिंता भी लड़कियों को सताने लगती है उन्हें लगने लगता है कि उन्होंने प्यार करने में थोड़ी जल्दबाजी कर दी जैसा कि हमने आपको बताया है प्यार जब होता है तो इनसान सामने वाली की कमी को नहीं देख पाता ऐसे में ये दिलड़का गरीब होता है और उसके पास पैसो की दिक्कत होती है तो भी लड़किया ऐसे बोई फ्रेंड से शादी करने के लिए कतराती है रिष्टे की जिम्मेदारी अरेंज मेरिज में कोई भी बात हो जाए तो लड़किया अपने माबाप को इसका जिम्मेदार बता सकती है और उनके पास वापिस भी जा सकती है लेकिन अगर वो लब मेरिज करे तो अपने रिष्टे को निभाने की सारी जिम्मेदारी उनके सीर पर आ जाती है आप चाहे रिष्टा चले या ना चले वो इसके लिए किसी को भी जिमेदार नहीं ठहरा सकती और वापिस अपने माबाप के घर भी आने में दिक्कत होती है इसलिए शादी का फैसला जब भी ले तो सोच समझ कर ले क्यूंकि आपकी एक छोटी सी भूल आपकी जिंदगी पर भारी पढ़ सकती है तो दोस्तों ये थी कुछ जानकारी जो आज हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से दी है हमारी ऐसी ही अने जानकारी को हासिल करने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करें अपने दुसरे दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद